हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Carewell pharma में। तो ये हमारी 2020 की लास्ट वीडियो है और हमारी microbiology की भी लास्ट वीडियो है। आज हमारा microbiology जो कंप्लीट हो जाएगा, ऑफिशियल सिलेबस करा, उसके बाद हम इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे और बाकी रिवीजन देखेंगे। चलिए समझ लेते हैं। तो आज जो हमारे टॉपिक रहने वाले वो हमारे हैं growth of animal cell in culture, फिर इसका प्रोसीजर देखेंगे, प्राइमरी, स्टेबलाइज, ट्रांसफॉर्म, ये इसके टाइप्स हैं, इनको देखेंगे, फिर इसकी कुछ एप्लीकेशन देखेंगे। चलिए पहले इससे पहले हम थोड़ी छोटी सी कहानी समझते हैं जो आपको इस cell culture को समझने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो फ्रेंड्स, आप लोगों ने हमने अब तक पढ़ा, पूरी microbiology पढ़ी, उसमें कैसे होता है, क्या होता है, बैक्टीरिया, फंजाई, इन सब के बारे में पढ़ा। तो एक चीज़ हमको यहाँ समझ आ गई कि जो हम दवाइयाँ बनाते हैं इन सब प्रोडक्शन मतलब चीज़ों के लिए, उन सब में हमको क्या करना है, किसी पे एक्सपेरिमेंट करने की ज़रूरत होती है। नहीं समझे कोई बात नहीं, अभी देख लेते हैं। जैसे ये समझिए, पहले ज़माने में क्या होता था कि हम कोई भी, जैसे हम कोई दवा बना रहे हैं तो उस दवा को हमें पहले टेस्ट करना है कि क्या वो दवा सही बनी है कि नहीं बनी है। तब हम क्या करते थे, इस दवा को हम किसी को देते थे। अब हम चलते हैं थोड़ा पहले, तो पुराने ज़माने में क्या होता था, उस टाइम पे जो दवा थी वो डायरेक्ट इंसानों पे अप्लाई की जाती थी, और डायरेक्ट इंसानों पे अप्लाई करके क्या होता था, थोड़े नुकसान भी होते थे और फायदे भी होते थे, लेकिन खतरा ज़्यादा होता था क्योंकि भाई डायरेक्ट इंसानों पे करेंगे अप्लाई तो मरने का खतरा होता है। इस वजह से फिर क्या हुआ कि वो हम धीरे धीरे जानवरों पे ट्राई करने लगे। मतलब कोई भी नया एक्सपेरिमेंट होता, नई कोई भी दवाई बनाई जाती तो वो पहले हमारी ह्यूमंस पे की जाती थी, फिर वो धीरे धीरे क्या हुआ, हमारे एनिमल्स पे करने लग गए। लेकिन बाद में सरकार ने इसको भी बैन कर दिया कि किसी किसी को क्यों मारना, क्या करना। फिर एक नया तरीका इसी पे निकला, वो हमारा होता है animal cell culture. अब देखा जाए ना एक्चुअल में तो ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है, जिस वजह से क्या हुआ ना हमारे ह्यूमन को हार्म किया जाता है, ना हमारे कोई भी एनिमल को हार्म किया जाता है, और इसलिए ये बहुत ही बेस्ट तरीका और अच्छा तरीका है। और इसमें होता क्या है, अब इस चीज़ को हम समझ लेते हैं। तो एक एग्जाम्पल छोटा सा समझते हैं कि हमको क्या चाहिए। हमने एक लीवर की दवा बनाई, लीवर हमारा आप जानते हैं क्या होता है, हमारा स्टोर करता है फैट इन सबको। तो लीवर की हमने दवा बनाई, लीवर में कोई सूजन वूजन हो गई। अब हम वो चेक कैसे करेंगे कि वो दवा ठीक है कि नहीं है, तो उसके लिए हमको क्या चाहिए, लीवर चाहिए। अब ये लीवर हम डायरेक्ट अगर इंसानों को देंगे तो अगर दवा का कोई साइड इफेक्ट हुआ, खराब हुआ, तो वो इंसान पे कोई मतलब साइड इफेक्ट हो सकता है, मर भी सकते हैं। एनिमल पे देंगे तो एनिमल में भी हार्म होता है। तो ये पहले तो अब किया क्या जाता है कि लीवर के कुछ सेल इस एनिमल के द्वारा एनिमल से लिए जाते हैं। उसके बाद एक कल्चर इस तरह प्रिपेयर किया जाता है जिस कल्चर में हम क्या करेंगे, इसका वो वाला टिश्यू जो लीवर के टिश्यू होंगे, लीवर के सेल है, वो यहाँ पे हम रख देंगे, इम्प्लांट कर देंगे। उसके बाद इसको जो जो लीवर को चाहिए ग्रोथ करने के लिए वो वो चीज़ें हम यहाँ से इसमें डालेंगे, वो वो चीज़ें डालेंगे और फिर कुछ दिन के लिए इसको इंक्यूबेट में रख देंगे, वेट करेंगे। फिर धीरे धीरे क्या होगा, यहाँ पे हमारा लीवर जो है ओरिजिनल लीवर की तरह, जैसा हमारा इसका ओरिजिनल लीवर होगा उसी लीवर की तरह यहाँ पे हमारा पूरा का पूरा लीवर क्रिएट हो जाएगा। और उस लीवर का मेन वही काम होगा जो हमारा क्या होता है, इस लीवर का काम होता है।
फिर हमारा सेम वही तरीका पूरा लीवर यहाँ तैयार हो गया। उसके बाद इसमें जो भी बीमारी है उस बीमारी को यहाँ पे हम डाल देंगे। उसके बाद फिर हम यहाँ पे अपनी मेडिसिन को अप्लाई करेंगे या दवा को जो हमने बनाई है, फिर उस दवा को हम यहाँ अप्लाई करेंगे और उससे फिर हम देखेंगे अगर हमारा लीवर ठीक हो रहा है कि हमारा लीवर खराब हो रहा है, कि उसमें कोई और साइड इफेक्ट आ गया। इन सब चीज़ों को हम यहाँ से मेंटेन करके देखते हैं और इससे हमको यहाँ पता लगता है कि जो हमारी दवा बनी है वो दवा एक्चुअल में हमारी ठीक है कि नहीं है, क्या वो एक्चुअल में लीवर को सही करेगी। ऐसा तो नहीं है कि लीवर को ठीक तो कर रही है लेकिन फिर कोई साइड इफेक्ट दे रही है। तो इन सब चीज़ों के लिए हमारा ये animal cell culture है। और cell culture आपको पता ही था, हमने पढ़ा था अपने इसमें जो टिश्यू माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ के लिए हम कर रहे थे, वहां पे भी cell culture था। वो क्या कर रहा था, माइक्रो की ग्रोथ के लिए था, लेकिन ये animal cell culture तो जहां पे हम एनिमल की ग्रोथ के लिए ये होता है एक्चुअल में। तो सिंपली इतना सा अंतर है, बाकी सब उसी की तरह होता है। यहाँ आपने देखा कैसे, और ये हमारा किस लिए होता है, दवा वगैरह बनाते हैं सबसे ज्यादा इसी के लिए ये यूज किया जाता है। अब आपने यहाँ देखा कितना इसका फायदा, मतलब कोई नुकसान भी नहीं होता और ये चीज़ें भी हमारी सारी काम हो जाती हैं। अब एक और चीज़ यहीं समझ लेते हैं, हमको अंदर थ्योरी में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी कि हमने यहाँ से क्या किया, एनिमल से डायरेक्ट हमने कोई इस टिश्यू के सेल लिए और यहाँ पे हमने लीवर क्रिएट कर दिया और फिर इस लीवर पे हमने यहाँ दवा का असर डाला और हमने चेक किया दवा असर आ रहा है कि नहीं। अब क्या हुआ, यहाँ पे हमारा लीवर प्रिपेयर हो गया। फिर हमने क्या किया, इसके ही कुछ सेल और लेके और हमने एक और यहाँ हमारा cell culture था, उस cell culture में हमने इसको डाल दिया। फिर यहाँ पे भी हमारे लीवर के सेल थे तो यहाँ पे भी लीवर प्रोड्यूस हो जाएगा। फिर हमने इससे और यहाँ डाल रहे हैं, तो आपने ये देखा कि ये हमारा था प्राइमरी, यानी कि हमने डायरेक्ट एनिमल से लिया तो ये हमारा क्या है, primary cell culture. फिर हमने क्या किया, इसके बाद हमने इससे इसमें ले लिया, तो इससे हमने जो इसमें डायरेक्ट लिया ये हमारा हो जाएगा सब कल्चर प्रोसेसिंग हो जाएगी और ये हमारी कहलाती है सेकेंडरी cell culture. यानी कि क्या होगा, एक बार ये प्राइमरी हो गया, डायरेक्ट एनिमल से ले रहे हैं, और सेकेंडरी क्या हो गया, हमने डायरेक्ट यहां से मतलब प्राइमरी से हमने लिया, यहाँ पे जो हमारे टिश्यू थे सेल से उनको हमने यहाँ कल्चर media में डाला और हमारा यहाँ पे ये प्रोड्यूस हो गया। तो ये हमारा प्राइमरी सेकेंडरी का इतना सा फंडा है। अब हम इसकी कुछ बातें समझ लेते हैं, क्या कैसे करना है, क्या करना है उन बातों को। तो पहले हमें यहाँ जानना है growth of animal cell culture. तो यहाँ मैंने बता दिया cell culture हमारा एक्चुअल में होता क्या है, क्यों करते हैं, कैसे होता है, यही बातें यहाँ लिखी हुई हैं। और यहाँ पे सेल लाइन भी बोलते हैं, तो बस आप कंफ्यूज मत होना क्या होना है, प्राइमरी ये चीज़ आपने देख ली। अब पहला हमारा टॉपिक यहाँ है growth of animal cells in culture. तो यहाँ इतनी सी बात है कि जो हमने यहाँ पे ये कल्चर अपना प्रिपेयर किया, यहाँ पे हम एनिमल के टिश्यू डाल रहे थे, तो इसको ग्रोथ करने के लिए कुछ न्यूट्रिशिएंट की प्रिपरेशन होती है, तैयार सॉरी न्यूट्रिशिएंट की जरूरत होती है। जैसे एग्जांपल हमारी बॉडी में लीवर है या हमारी बॉडी में हार्ट है, कुछ भी है, तो उसमें क्या है, उसको जो हम फूड खा रहे हैं, जो भी हम रोटी वगैरह खाते हैं, उसकी एनर्जी उन उन ऑर्गन्स को भी तो मिलती है ना। जैसे मान लीजिए हमारा कोई भी है, लंग्स हैं, तो लंग्स को एनर्जी कहाँ से मिल रही है, ब्लड से मिल रही है, इन सब चीज़ों से मिल रही है। और ब्लड में कहाँ से आ रही है, हमारे रोटी जो हम खा रहे हैं उससे आ रही है, सब्जी खा रहे हैं उससे आ रहे हैं। तो खाने पीने जितनी हम एनर्जी लेते हैं, दवाइयाँ लेते हैं, ऊपर से अदर न्यूट्रिशन लेते हैं, उन सबसे ही तो इसको एनर्जी मिलती है ना।
तो इन्हीं सब एनर्जी को क्रिएट करने के लिए हम एक media तैयार करते हैं। media कैसे, ये हमारा पूरा जो media है इसमें हम सारी चीज़ें ऐसी रखते हैं ज़रूरत की, जो क्या करेंगे इस लीवर को या जो भी हमें अपना सेल ऑर्गन है उसको डेवलप करना है उन चीज़ों को ये सूटेबल हो, मतलब सूटेबल न्यूट्रिशिएंट मीडियम, तो उसी को यहाँ प्रिपेयर कर देंगे और उसमें हम सिंपल इसको डाल देंगे तो हमारा ये ग्रोथ कर जाएगा। कौन कौन से होते हैं, क्या होते हैं, यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली दो तरह के बताए गए हमारे, नेचुरल कल्चर media और दूसरा हमारा होता है आर्टिफिशियल या सिंथेसाइज्ड कल्चर media. मतलब ये हमारा हम कह सकते हैं नेचुरल प्रोसेस से बनाया जाए, इसमें नेचुरल चीजें हैं, और ये हमारा आर्टिफिशियल है, नाम से पता चला मतलब हम इसमें बना रहे हैं। तो यही हमारा है growth of culture animal cell culture media के लिए हमको कहती है ऐसी चीजें चाहिए जो क्या करें एनिमल सेल को ग्रोथ करने में हेल्प करें। तो नेचुरल की बात आ गई। अब नेचुरल में क्या हमारे कुछ नेचुरल चीजें आती हैं, तो नेचुरल क्या है, जैसे हमारा ब्लड आ गया, सबसे प्लाज्मा, ब्लड, ये चीजें हमारे मतलब मैंने आपको यहाँ भी बताया हमारे लीवर से लेकर हर चीज के लिए ब्लड की जरूरत हमेशा होती है, बहुत जरूरत होती है। तो यही है कि नेचुरल, नेचुरल सोर्स है ब्लड, क्योंकि ब्लड को हम क्रिएट नहीं कर रहे, ब्लड हमारी बॉडी में होता है, तो उस ब्लड को यहाँ पे इस कल्चर media में डाला जाता है और उसी कल्चर में हमारा एनिमल के जो सेल है वो ग्रोथ कर जाते हैं। तो ये हमारा कहलाता है नेचुरल। अब हमारी बात आती है दूसरा आर्टिफिशियल की। तो आर्टिफिशियल नाम से ही पता लग रहा है इसमें कुछ आर्टिफिशियल चीजों से मिला के हमारा कल्चर media है वो प्रिपेयर किया जाता है। अब आर्टिफिशियल चीजें क्या क्या है यहाँ पे, तो जैसे ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट को मिला दिया जाता है, फिर कुछ vitamin, salt, serum protein, carbohydrate, इन चीजों को O two, C O two, ये सारी गैसें डाल डूल के वहां पे एक हमारा कल्चर media तैयार किया जाता है और उस कल्चर media में हमारा फिर जो सेल है उसको डेवलप किया जाता है। ये भी हमारी दो तरह की बेसिकली यहाँ जाती है, सीरम कंटेनिंग media और एक हमारा होता है serum free media. Serum containing मतलब जो हम यहाँ पे पढ़ रहे थे अपना नेचुरल वाला, इसमें हमारा ब्लड सीरम जो होता है उस ब्लड सीरम को भी ये आर्टिफिशियल में डाल देते हैं। अब इससे क्या होगा, सीरम हमारा बहुत अच्छा स्रोत होता है किसी भी सेल्स को ग्रोथ कराने के लिए। तो यहाँ पे अगर हम 5 से 20% सीरम डालते हैं जिससे हमारी ग्रोथ अच्छी होती है। लेकिन सीरम से कुछ कुछ ऐसे एनिमल्स ऐसे होते हैं जिसको वो नहीं चाहिए होता है सीरम, तो वो खराब हो सकता है, लिमिटेशन हो सकती है। इस वजह से कुछ हमारे यहाँ होता है सीरम फ्री media, यानी कि ऐसे media जिसमें हमारा सीरम नहीं कंटेन करेगा और इसमें हमारे कुछ स्पेशल टाइप के सेल को ग्रोथ किया जाता है जिसको सीरम नहीं चाहिए होता है। ये हमारा सिंपल यहाँ हो गया। अब हम समझते हैं दूसरा हमारे यहाँ टॉपिक है procedure for cell culture. Procedure मतलब वही है कि किस तरह से हम अपने सेल को प्रिपेयर करेंगे। तो यहाँ हमारी बेसिकली तीन कंडीशन यहाँ पे आती है प्रिपरेशन ऑफ cell culture के लिए। वो हमारी क्या है कि पहले हम क्या करेंगे, आइसोलेट करेंगे। अब पहली हमारी कंडीशन आती है आइसोलेशन, ऐसे ही समझा देता हूं मैं। तो पहली हमारी यहाँ कंडीशन आती है आइसोलेशन ऑफ टिश्यू। इसमें क्या हो रहा है कि the explant from an excited या फिर cut surgically portion of the body. आप सिंपल समझिए कि कोई हमारा ये एनिमल है, इसको क्या किया जाएगा, वही आप समझ रहे हैं कट कूट के जो जगह है, जैसे लीवर है तो उसके कुछ टिश्यू यहाँ से निकाले जाएंगे और ये हमारे जो निकाल के फिर हम उसको जो हमारा मेन कल्चर media उसमें डायरेक्ट रख देंगे। एक ये प्रोसेस है। या फिर हम इसको तुरंत क्या करेंगे, फ्रीजर में रख देते, फ्रीज ड्राई में रख देते जिससे खराब ना हो। तो ये हमारी जो पहली प्रोसेस है, ये हमारी क्या हो रही है, यहाँ से जो हम निकाल रहे हैं इसी को हम बोल रहे हैं आइसोलेशन ऑफ द टिश्यू। अब इसकी कुछ शर्तें कंडीशन क्या है, जैसे पहले ये जान लेते हैं एनिमल कौन कौन से हम यहाँ यूज कर सकते हैं। माइस है, चूहा है, रैबिट है, खरगोश है, सुअर वगैरह, इन सब का यूज़ करते हैं एसेक्ट्रा और भी बहुत सारे होते हैं, ठीक है। तो इसको हम सूटेबल न्यूट्रिशन media में निकाल के रख देते हैं या फिर हम इसको फ्रीज वगैरह में ऐसे रखते हैं कि मतलब वो खराब ना हो। और ये हमारी कंडीशन होती है कि जब भी हम ये आइसोलेशन की प्रोसेस करें तो जो हमारा सरफेस है, यानी कि हम इस जिसके द्वारा निकाल रहे हैं, जिससे निकाल रहे हैं, कोई जिस इंस्ट्रूमेंट का, सॉरी जिस इक्विपमेंट का, यानी कि अपनी चाकी छुरी जिसका यूज़ कर रहे हैं, जहाँ पे हम इसको रखने वाले हैं, वो सारी जगह हमारी क्या होनी चाहिए, स्टेराइल होनी चाहिए, मतलब बिल्कुल साफ होनी चाहिए। ऊपर से जिस कंडीशन में, जिस एनवायरनमेंट में होना चाहिए वो हमारा क्या होना चाहिए, असेप्टिक होना चाहिए। तो इन सबको हम ऑलरेडी पता ही है कि स्टेरिलाइजेशन क्या होती है, असेप्टिक कंडीशन क्या होती है, इन सब के अंतर्गत ही हमारे काम किए जाते हैं। तो पहला हमारा ये आइसोलेशन है, मतलब हम इसको निकालेंगे। दूसरा हमारा होता है डिसएग्रीगेशन ऑफ टिश्यू। तो यहाँ पे आप ये समझिए, एग्रीगेशन का मतलब क्या होता है, हमारा इकट्ठा होना, तो डिसएग्रीगेशन का मतलब होता है बिखरना, अलग अलग होना। तो यहाँ पे यही है, फिर ये हमारा अलग हो गया, इन चीज़ों को हम अच्छे से सेपरेट आउट करके फिर इसको हम प्रोवाइड कर देते हैं अच्छा से कल्चर media, यानी कि जिसमें वो ग्रोथ करेगा, यहाँ पे हम उस चीज़ को डाल देते हैं। अब इसकी दो चार प्रोसेस थी, क्या होता है इसको या मैकेनिकली करेंगे, आप समझ रहे हैं, मतलब फोर्स वगैरह लगा के, मैकेनिकल फोर्स वगैरह लगा के, फोर्स वगैरह की हेल्प करके। फिर हमारा यहाँ एंजाइमेटिकली है, यानी कि कोई एंजाइम वगैरह का हम यहाँ यूज करेंगे उसके द्वारा, या हमारा यहाँ चैलेटिंग एजेंट है, यानी कि चैलेटिंग एजेंट हमारा क्या है, ईडीटीए। तो यहाँ ईडीटीए की हेल्प से भी हम ये डिसएग्रीगेशन कर सकते हैं। ये होने के बाद फिर हम क्या करते हैं, यहाँ तीसरे हमारी है seeding the cultures into culture vessel. तो जो हमारा ये कल्चर media जो हमने प्रिपेयर किया है, जिसमें हमको एनिमल को ग्रोथ करना है, उसमें हम इसको यहाँ डाल देते हैं डिग्री सारा करने के बाद। फिर हम इसमें डालते हैं अपने न्यूट्रिशेंट, यानी कि जिसके द्वारा ये ग्रोथ करेगा। तो ये हमारे न्यूट्रिशेंट सारे पड़ जाते हैं। फिर हम इसको इंक्यूबेटर में रख देते हैं। थोड़े दिन बाद, कुछ टाइम बाद, हर मतलब सेल का अलग अलग टाइमिंग होता है, उससे फिर हमारा क्या होता है, यहाँ ग्रोथ हो जाती है और हमें यहाँ एनिमल सेल अपना मिल जाता है, जो हमारा पूरा का पूरा सेल होता है। तो ये सिंपल हमारा प्रोसीजर होता है, किस तरह से होता है। और ये नोट्स फ्रेंड्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां एक बार आप जाके जरूर विजिट करें। बाकी previous videos भी आपको सारी लिंक वहां मिल जाएगी, या चैनल के अंदर जाके आप देख सकते हैं। अब हम समझते हैं अपने टाइप्स, कुछ टाइप्स किस तरह के होते हैं। तो टाइप्स ऑफ cell culture के बारे में, तो यहाँ बेसिकली तीन तरह के हैं और एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, तो आपको कंफ्यूज होने की तो जरूरत ही नहीं है। पहला हमारा है primary cell culture, फिर हमारा आता है स्टेबलाइज सेल लाइन या cell culture इसको बोल सकते हैं, फिर हमारा आता है ट्रांसफॉर्म cell culture या सेल लाइन। ठीक है फ्रेंड, तो कंफ्यूज नहीं होना, सेल लाइन लिखा हो या cell culture लिखा हो, यहाँ एक ही बात है। उसके बाद मैंने आपको पहले ही बताया था प्राइमरी क्या है कि डायरेक्ट हम एनिमल से निकाल के और कल्चर media में रख दें। फिर सेकेंडरी क्या है, इस कल्चर media से निकाल के हम अगेन कोई सब कल्चरिंग कर दें। सब कल्चरिंग क्या है, कल्चर media से निकाल के दूसरे कल्चर media में डाल रहे हैं, तो ये हमारी क्या है, सब कल्चरिंग है। तो इस तरह से ये सब कल्चरिंग होती रहती है, इसमें से बन गया, फिर इसमें से और ले लिया, फिर इसमें से बन गया, इसमें से और ले लिया। इसका एग्जाम्पल आप ये समझिए, हम लोगों ने रोबोट पिक्चर जरूर देखी होगी। तो रोबोट मूवी में क्या होता है, वो अपने जैसे दो बनाता है या एक बनाता है, फिर वो अपने जैसे दो बनाता है, फिर वो दो दो अपने जैसे और दो बनाते हैं, फिर वो दो दो अपने जैसे और दो बनाते हैं, इस तरह से बहुत सारे हो जाते हैं।
वही यहाँ होता है कि हमने अपना जो एनिमल सेल है उससे हमने जहाँ मेन अपना कल्चर मीडिया में एनिमल बना लिया, फिर इसमें से थोड़ा निकाल के इधर बना लिया, फिर इसमें से निकाल के इधर बना रहे हैं, फिर इसमें से निकाल के इधर बना रहे हैं। इस तरह हमारी सब कल्चरिंग होती रहती है और हमारा एनिमल सेल जो कल्चर है वो बनता जाता है आगे और हमारे एनिमल सेल भी बनते रहते हैं, डेवलप होते रहते हैं। तो इस तरह ये हमारी चलती रहती है। तो इन्हीं के बेस पे यहाँ हमको यहाँ डिफाइन किया गया है। तो सिंपली हम समझ लेते हैं primary cell culture मतलब वही है कि हमने एनिमल सेल से डायरेक्ट लेके और उसको हमने ग्रो करा दिया, वो हमारा primary cell culture हो गया। फिर हमारा आता है स्टेबलाइट। तो ये है कि जो हम ये सब कल्चरिंग कर रहे हैं वो हम अराउंड 70 टाइम्स कर चुके हैं। उसके बाद 70 टाइम्स होने के बाद जो हमारी cell culture आएगा, जो हमारी कंडीशन होगी, वो हमारी कहलाती है स्टेबलाइट सेल लाइन या cell culture. सिंपल इतना सा है कि यहाँ वही लिखा है primary cell culture हमारा पूरा ग्रो हो गया, उसके बाद हमने उसको अगेन वो कराया कराया और अराउंड 70 टाइम जब वो हो जाता है सब कल्चरिंग, तब वो हमारा स्टेबलाइट सेल लाइन कहलाता है। दो बातें इसकी समझ लेते हैं, क्या है कि जो हमारा primary cell culture है वो थोड़ा सा स्लो होता है, लेकिन जो स्टेबलाइट है वो हमारा फास्ट होता है, क्योंकि यहाँ तक आते आते इनको टोटल आर्टिफिशियल की आदत पड़ जाती है, टोटल ये डिपेंड हो जाते हैं, मतलब जो हमारा अलग से इन्वायरमेंट बन रहा है ना उस चीज़ पे। इसके बाद ये हमारा बहुत अच्छे से ग्रो करने लग जाते हैं। सिंपल इतना है। इसके बाद प्राइमरी सेल जो हमारी है ये थोड़ी सी मतलब प्राइमरी डायरेक्ट एनिमल से लिया है तो इसमें एनिमल की थोड़ी बहुत प्रॉपर्टीज होंगी, लेकिन जो हमारा ये स्टेबलाइट है ये हमारा सब कल्चर हो चुका है, मतलब आप समझिए यहाँ से जहाँ यहाँ से यहाँ जाते जाते लगभग 70 टाइम्स हो चुका है, तो इसमें फिर पेरेंट सेल जो हमारा एनिमल सेल है उसकी प्रॉपर्टी नहीं बचती है। तो यही सिंपल यहाँ बताया गया कि इसकी प्रॉपर्टी नहीं बचेंगी, ये टोटली मतलब अलग हो जाएगा। तो यही हमारा स्टेबलाइट में होता है कि इसमें पेरेंट सेल की प्रॉपर्टी से बिल्कुल अलग हो जाता है। फिर हमारा यहाँ आता है ट्रांसफॉर्म cell culture. तो ये उसी की आगे की कंडीशन है कि हमारा जो स्टेबलाइट सेल है उसको और ज़्यादा हमने क्या कराया, सब कल्चरिंग कराई, उसको और ज़्यादा मतलब ये बन गया सेवेंटी टाइम करीब हो गया, इसके बाद भी हम इसको और पलट रहे हैं और इसके बना रहे हैं, फिर इससे और बना रहे हैं, लगभग एट्टी टाइम या उससे ऊपर हो गया, तो वो उस कंडीशन में चला जाता है, वो हमारी कहलाती है ट्रांसफॉर्म cell culture. मतलब वो एक तरह से हम कह सकते हैं इमोर्टल हो गया, अमर, यानी कि उसको हम कितनी भी बार यूज कर सकते हैं। मतलब उस कंडीशन में जो हमारा cell culture उसके बाद इतनी कैपेसिटी है कि वो इनडेफिनेटली ग्रो हो सकता है, यानी कि cells have the capacity to grow indefinitely, समझ रहे हैं कितना भी। तो ये हमारी जनरेटर हो क्यों जाती है, this capacity generated due to transformation in genetic material, यानी कि जेनेटिक मटेरियल का ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है इन सब कल्चरिंग के दौरान, जिस वजह से उसमें ये एबिलिटी, ये कैपेसिटी आ जाती है कि वो अब इंडेफिनेटली ग्रो करता रहेगा, करता रहेगा, हम जितना जाएं उतना करेगा, हमारी मर्जी पे करेगा। और प्राइमरी क्या है, वो एक बार करेगा फिर रुक जाएगा, फिर हम प्राइमरी को सेकेंडरी बना देते हैं, स्टेबलाइज कर देते हैं, फिर ट्रांसफॉर्म करा देते हैं, तो यही सब चीज़ें हैं। तो ये हमारा ऑर्गन है, यहाँ पे सब कल्चरिंग उसकी पहले हमने कराई है वो प्राइमरी है, फिर इसको हमने अगेन सेवेंटी टाइम एट्टी टाइम करा दिया, वो हमारा स्टेबलाइज हो गया, फिर इसको अगेन हमने एट्टी टाइम से ऊपर करा दिया और वो हमारा अब क्या कर सकता है, ग्रो इंडेफिनेटली कर सकता है, वो हमारा हो गया ट्रांसफॉर्म cell culture. अब हम इसकी सिंपल कुछ एप्लीकेशन समझ लेते हैं, क्या होता है कैसे होता है, ये चीज़ें समझ लेते हैं, बहुत ज़्यादा यूजफुल होती है ये चीज़ें। तो एप्लीकेशन ऑफ cell culture क्या है, पहला हमारा आता है मॉडल सिस्टम। तो मॉडल सिस्टम में एक्चुअल में हो क्या रहा है कि हम क्या करते हैं, cell culture का एक मॉडल टाइप पूरा क्रिएट कर लेते हैं, फिर उसमें हम क्या करते हैं, जो भी हमारी दवाइयों की यूज़ है, मतलब दवाइयों का असर है, उन सबको हम क्या कर सकते हैं, इसमें यूज़ कर सकते हैं। किस तरह से, तो सिंपल ये समझिए कि अगर किसी को बुखार आया तो ये इंसान है, इसको बुखार आ गया तो हम क्या करेंगे, मेडिसिन इसको देंगे, ठीक है। मेडिसिन हमने दिया तो हमने देखा इसका टेम्परेचर कम हुआ कि नहीं हुआ, तो हमने यहाँ मान लीजिए पैरासीटामोल का यूज़ किया, या आप समझिए किसी का सर दर्द हो रहा है, ब्रेन में पेन हो रहा है, तो हमने उसको क्या दिया, डिस्प्रिन दिया, सॉरी राइटिंग तो डिस्प्रिन दिया हमने, तो डिस्प्रिन से हम देखेंगे उसका ये सर का दर्द है खत्म हुआ कि नहीं हुआ। तो ये हम डायरेक्ट इंसानों पे कर रहे हैं, लेकिन अगर हम कोई नई दवाई स्टार्ट कर रहे हैं तो उसको हम क्या करेंगे, डायरेक्ट इंसानों पे अप्लाई तो नहीं करेंगे। तो उसके लिए जो हमारा मॉडल बॉक्स तैयार है cell culture का, animal cell culture का, उसमें हमारा ब्रेन का भी है, तो हम ब्रेन पे अपनी एस्पिरिन तैयार करेंगे, फिर देखेंगे उस ब्रेन पे कुछ इफेक्ट पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा है, इन सब चीज़ों से हम यहाँ पता लगाते हैं। तो एक तरह से मॉडल बॉक्स की तरह काम करता है। फिर हम और देख लेते हैं यहाँ क्या है कि प्रोडक्शन ऑफ वैक्सीन। अब वैक्सीन प्रोडक्शन में कैसे हेल्प करेगा, तो सिंपल है फ्रेंड्स कि हमें कोई भी बीमारी है, जैसे रेबीज है या कुछ भी है, हमें नहीं हो, किसी को ना हो तो, तो ये जितनी भी बीमारी है वो बीमारी को हम क्या करेंगे, इस अपने जो animal cell culture है यहाँ पे इसको हम मतलब डेवलप कर लेते हैं, जिस पे भी है जैसे भी है। फिर हम इसमें अलग अलग जो अपनी दवाइयाँ उसको प्रिपेयर करेंगे, फिर यहाँ पे हम उसको अप्लाई करेंगे, अप्लाई करेंगे, ये animal cell culture है, अप्लाई करेंगे, फिर हम देखेंगे किस दवा से ये हमारा क्या हो रहा है, ठीक हो रहा है। जिस दवा से ये ठीक हो रहा है तो उसी दवा को हम क्या बोल देंगे, वैक्सीन। तो वैक्सीन का सिंपल क्या है कि जो कोई भी दवा या किसी को ठीक करे, जैसे बीमारी कौन कौन सी होती है, हेपेटाइटिस हो गया, रेबीज हो गई, चिकन पॉक्स हो गई, तो इन सब चीज़ों के लिए यहाँ पे उसका सेल क्रिएट कर लिया जाएगा, डेवलप कर दिया जाएगा, फिर उस पर यह असर डाला जाएगा वैक्सीन का, ठीक हो गया तो ठीक है, सही है, वरना कोई बात नहीं। तो मतलब फिर हम दूसरी दवा यहाँ पे उस पर मतलब तैयार करते हैं, दूसरी दवा का यूज़ करेंगे। फिर हम तीसरी है टॉक्सिसिटी स्टडी, तो ये भी हम यहाँ पे डेवलप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई दवा हमारी टॉक्सिक तो नहीं है, इस चीज़ को हम कैसे चेक करेंगे, तो culture animal cell culture media है, यहाँ पे कोई भी हमने अपने जो कोई भी अपना डेवलप कराया एनिमल सेल, उसके बाद हम इसमें दवा का असर डालेंगे। अगर वो दवा कहीं ऐसा तो नहीं है ठीक करने की जगह मतलब यहाँ पे इसको और नुकसान करा रही है और हार्म क्रिएट कर रही है, मतलब टॉक्सिक है, जहरीली है, खतरनाक है, साइड इफेक्ट है, इन सब चीज़ों के बारे में हमको क्या इस animal cell culture के द्वारा पता लग जाएगा। जो भी इसमें इफेक्ट होगा वो हमारे इस ड्रग का इफेक्ट होगा। तो ये हमारे यहाँ पे टॉक्सिसिटी स्टडी हो गई। फिर कैंसर रिसर्च, ये बहुत अच्छा है, एग्जाम्पल भी है बहुत अच्छा और यूज भी बहुत है कि culture animal cell culture क्या है, इसको हम क्या करते हैं कैंसर सेल में ट्रांसफर कर देते हैं। फिर उन जो कैंसर सेल हमने यहाँ पे animal cell culture में हमारे जो ट्रांसफर हो गए, उसके बाद हम क्या करते हैं यहाँ पे अपना ट्रीटमेंट अप्लाई करते हैं। अब ट्रीटमेंट हम इस कैंसर सेल पे अप्लाई करेंगे। अब क्या होगा, ये हमारा ठीक हो रहा है, क्या इफेक्ट पड़ रहा है, कितना मतलब कम हो रहा है, कितना ज़्यादा हो रहा है, इन सब चीज़ों को हम क्या करते हैं यहाँ ड्रग जो ट्रीटमेंट है उनको यहाँ अप्लाई करके हम देखते हैं। और ये हमारा आप ये समझिए अभी भी कोई ना कोई इसको कर रहा होगा, क्योंकि कैंसर की दवा बहुत मतलब बन रहा है ईजी, जितनी चीपेस्ट बने, इन सब चीज़ों में लोग लगे ही हुए हैं। तो इसका भी बहुत ज़्यादा यूज़ है कि हम उस दवा का मतलब थेरेपेटिक इफेक्ट क्या दे रही है, ये दवा इस कैंसर में क्या इफेक्ट डाल रही है, कम कर रही है, बढ़ा रही है, इन सब चीज़ों को भी हम यहाँ देखते हैं। तो इसलिए बहुत हेल्पफुल है। और ये हमारा क्या है, डेवलप करने में कोई ऐसी टेक्निक या मेथड जो हमारे कैंसर को ट्रीट कर सके, उसमें भी ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है।
अब हम समझते हैं वायरोलॉजी। तो वायरोलॉजी तो आपको पता है कि स्टडी ऑफ वायरस को हम वायरोलॉजी कहते हैं। तो यहाँ भी यही है जो आजकल हमारा चल रहा है कि वैक्सीन, जब भी कोई आप ये समझिए वैक्सीन का जब तैयार किया जा रहा है हमारे कोरोना वायरस की वैक्सीन को, तो ऐसा तो नहीं है कि उसको डायरेक्ट ह्यूमन पे दिया जा रहा है, वो पहले हमारे किसी cell culture के कोई मतलब मॉडल सिस्टम या किसी पे अप्लाई की जा रही होगी, अगर वो इफेक्ट डालती होगी तब वो किसी मतलब एनिमल को दी जाती होगी, फिर एनिमल पे सही इफेक्ट आने के बाद उसको फिर इंसानों को दिया जाएगा, पचास इंसान चालीस इंसान, फिर उनको भी जब ठीक असर करेगी तब वो और आगे प्रोड्यूस की जाती है। इसी वजह से कोई भी वैक्सीन बनने में हमारा लगभग दो महीने, चार महीने, छः महीने का टाइम लग जाता है। और यही हमारी वायरोलॉजी में आता है सिंपली कि वायरस कल्चर किए जाते हैं, फिर उसमें वैक्सीन को हम अप्लाई करते हैं, दवाइयों को अप्लाई करते हैं, अगर वो वायरस मर रहा है, उसका इफेक्ट खत्म हो रहा है, तब हम कहेंगे कि जो हमारी ये वैक्सीन है ये काम की है और काम आगे आएगी। जेनेटिक इंजीनियरिंग, इसमें हमारा सिंपल है कि डीएनए का आदान प्रदान कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, इन सब की स्टडी के लिए हम यहाँ पे कल्चर media का यूज करते हैं। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो समझ आ गई होगी। आज हमारा जो है एनिमल सेल पूरा मतलब माइक्रो की यूनिट फिर कंप्लीट हो गई है। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो में। आप जरूर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों साथ। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye friends.